जन्ता की सेवा के लिए देट विट्सित मधंदेश अब देट लिए स्काही होडाता है तब बुल्डो जर्भी चलेगए मुखिमंतिश शिवरासिंग चोहान ने भुपाल के कुशा भाव ठाकरे सभागार में नीती आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट पर आयोजेत प्रबुद्ध जनों के साथ चर्चा कारिक्रम में सह भागता की नीती आयोग द्वारा जारी रास्टी बहु आयामी गरिवी सूचकांग पर भुपाल में आयजीत प्रबुद्ध जनों के साथ चर्चा कारिक्रम में नीती आयोग के सदसी डॉक्टर वी के सारसच जी ने मुखिमंतिश शिवरासिंग चोहान जी को मल्टी डाइमेंशन प पादन कई कुना बढ़ा है मद्ध प्रदेश में सिंचाई सुविधाओं की निरंतर विस्तार से गरी भी कम हुई है मुखिमंतिश शिवरासिंग चोहान ने भुपाल में आईजित कारिक्रम में भगवान श्री गणेश जी का पूजन एवं पट्टी का अनावरण कर 180 करोड की लागस से 9 निर्मित वन भवन का लोकारपन किया मुखिमंतिश शिवरासिंग चोहान ने प्रदेश की बहनों के लिए संदिश दिया सीमशी चोहान ने कहा कि इस बार 10 अगस को मैं रीवा से आपके खाते में एक एक हजार उपे डालूँगा रीवा का कारिक्रम एक बज़े प्रारंब होगा और दो बज़े मैं अपनी बहनों से बात करूँगा मेरी आप सभी से अपील है कि अपने अपने गाउं, शहर और वाड में अपने भाई को सुनने इस कारिक्रम में ज़रूर उपस्तित रहें मुख्यमंतिश शिवरासिंग चोहान ने काहा है कि मानिनी प्रधानमंतिश इनरेंद्र मोदी जी 12 अगस्त को पुनाहा मद्ध प्रदीश पधार रहे हैं प्रधानमंतिश सागर के बढ़तूमा में संतर अविदास जी के भविस्मारक का भूनी बुजन करेंगे इस दिन पूरे प्रदेश में संतर अविदास जी के समरस्ता का संदेश देती हुई यात्राओं का समापन भी बढ़तूमा में होगा मुख्यमंतिश शेवरासिंग चोहान ने का है कि मालिनी प्रधानमंतिश इन नरेंद्र मोदी जी एक और बड़ी सौगाद बुंदेल खन एवा मध्धप्रदेश को देने वाले हैं 12 अगस्त को ही प्रधानमंतिश जी बीना रिफाइनरी पेट्रो केमिकल की विस्तारी करन परियोजनाओं का भी गुविजन करेंगे बिपी सी एल इन परियोजनाओं पर लगभग 50,000 करोड खर्च करेगी मुख्यमंतिश शीवरासिंग चोहान ने कहा है कि मधप्रदेश निरंतर प्रगती के पतपर अग्रसर हो रहा है विकास की कई परियोजनाओं का विकास पर के दोरान निरंतर लोकारपन और शिलायास हो रहा है मुझे प्रसंदता है कि 16 जलाई से जारी विकास पर में अब तक 7,245 करोड की 15 सिंचाई परियोजनाओं का लोकारपन हुआ है 36,348 करोड रुपे की 13 सिंचाई योजनाओं का भूमी पुजन हुआ 33 सीम राइस इसकुलों का प्रारंब हो रहा है नए स्विकरित मेडिकल कॉलेज का शलन्यास कारिक्रम हो रहा है रास्ट्री राजमार्ग और सडत मिर्मान के 21,900 करोड रुपे के 1207 कारियों का भूमी पुजन संपन हो रहा है अमरती योजनाओं के तहर शहरी पियजल परियोजनाओं के लिए 3,000 करोड की राशी खर्च की जा रही है जलजीबन मिशन के अंतरगर 28,471 करोड की पियजल परिजनाओं के भूमी पुजन जैसे अनेक विकास के कारी किये जा रहे है मुख्यमंत्री शिवरासिंग चोहान के उपस्तिती में मुख्यमंत्री निवास कारले सुमत्वहन में प्रशानती मेडिकल सर्विस और रिसर्च फाउंडेशन और राजिश्यासन की ओर से लोग स्वास्त एवं परिवार कल्यान विभाग के मद्दी M.O.U किया गया CMC चोहान ने कहा कि बच्चों में जन्मजात रिदे विकार का उपचार माता-पिता सरलता से करा सके और विशेशिक की सेवाएं उपलब्द हों इस उद्देश से पाउंडेशन के साथ M.O.U किया गया है CMC चोहान से CMC चोहान से CMC रिवाट समोंग पीथमपूर में 700 करोड रुपे के निवेश से इस्थाबित हो रही कंपची की नई काई की समद में जानकार दी इस से लगभग 500 लोगों के लिए रोजगार से जित होंगे मुख्यमंति शिशिवरा सिंग चोहान से मुख्यमंति निवास समतुभन में रिलाइंस उत्द्यूग समूग के प्रतिनिधियों ने मुलाकात कर मद्यप्रदेश में प्रस्तावित निवेश के संबन में चर्चा की CMC चोहान को Reliance Industries के वरिष्ट उपाध्यक्ष श्री फरहान अंसारी तथा उपाध्यक्ष श्री विवेक तनेजा ने बताया है कि उनका समूप्रदेश के विभिन इस्थानों पर 10 Compressive Bio Gas और 15 Bio Gas सघनी करण सयंत्र स्थापित करने में लगभग 1,970 करोड का निवेश कर जैव उर्जा की शेत में प्रवेश का इच्छुक है मुख्यमंति शिशवरा सिंग चोहां से मुख्यमंति निवास समत भून में पेपसिको इंडिया लिमिटेट के प्रतिनीधियों प्रेसिदेंट श्री एहमद अलशेग चीफ फाइनिंशियल ओफिसर श्री किशोर मित्रा और चीफ कॉर्पेर्ट अफेर्स एवं कम्युनिक मुख्यू